हेलो दोस्तों, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? तो बढ़िया होंगे। तो बस जो है सुबह का टाइम शुरू हो गया है और सुबह जो साफ़ सफाई का टाइम चलता है वही है। तो क्योंकि सर्दी के दिन हो रहे हैं तो इस टाइम पे मतलब ना उठना भी लेट होता है और काम भी इस तरह से काम <laughs> मैनेज करने होते हैं कि जो कि टाइम से ही जो फ्री भी होना होता है, चाहे दिन का हो या सुबह के काम तो सुबह ही होते हैं सारे। तो बस कुछ चीज़ें हैं जैसे सर्दियों में अभी इस टाइम पे हीटर बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहे हैं क्योंकि मौसम जो है ना आ, सर्दी वाला इतना हो रहा है, धूप नहीं निकल रही है फ़िलहाल। तो यही एक सहारा रह गया कि हीटर के आगे ही सब लोग बैठे होते हैं। जब चीज़ ज़्यादा यूज़ होती है तो ज़ाहिर-सी बात है कि गंदी भी होती है, यूज़ करते हैं तो फिर तो इसमें सफाई करने में भी मुझे थोड़ा टाइम लग गया क्योंकि जो डस्ट मिट्टी होती है ना वो बहुत बारीक-बारीक जो धूल वगैरह होते हैं वहाँ पे भी चिपक जाती है और हर जगह हमारा हाथ जो है नहीं पहुँचता है तो बारीकी से कहीं हमें हल्के छोटे ब्रश से करनी पड़ती है, कहीं डस्टर से करनी पड़ती है। तो इस तरह से जो है सफाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है क्योंकि जब चीज़ें साफ़ रहती हैं ना तो फिर लंबे टाइम तक चलती भी रहती हैं। तो इन चीज़ों का भी ध्यान रखना होता है क्योंकि इलेक्ट्रिक चीज़ें हैं तो इनको पानी वगैरह से भी हम दूर रखते हैं। तो इस वजह से इसको थोड़ा-सा मैंने इस तरह से सफाई करने के बाद और चालू करके देखा, यूज़ किया और बस अब जो है गीज़र भी यूज़ हो रहे हैं क्योंकि भई गर्म पानी हम जब बाथरूम में यूज़ करते हैं तो बहुत स्टीम बनती है और ख़ास करके जो गैस गीज़र है ना, तो मेरे यहाँ गैस गीज़र ही लगा हुआ है और मैं इसको काफ़ी लंबे टाइम से यूज़ कर रही हूँ। तकरीबन पंद्रह साल से मैं जो है गैस का गीज़र यूज़ कर रही हूँ। तो पर बाथरूम थोड़ी छोटी है और इस टाइम पे एग्जॉस्ट वगैरह भी चलाने में थोड़ा-सा ना ठंड का मौसम है तो वैसे ही सर्दी <laughs> होती है तो बहुत कम चलाते हैं। तो स्टीम ऐसे हो जाती है और बच्चे थोड़ा तेज़ गर्म से नहाते हैं, हम लोग तो थोड़ा अ, हर चीज़ को देख के समझ के चलते हैं। बच्चों को इतनी समझ नहीं होती है तो वो क्या है उनको होता है कि तेज़ पानी गर्म करके नहा रहे हैं कैसे भी है। हाँ, ये गीज़र बहुत अच्छे होते हैं, बस ये है कि थोड़ी-सी ध्यान रखने वाली भी चीज़ें ये होती है कि जैसे मैंने सिलेंडर बाहर रखा हुआ है तो मैं बच्चों को कभी भी चलते हुए पानी में, बच्चों को क्या कोई भी हमारे घर में चलते हुए गीज़र में नहीं नहाते हैं, पहले पानी भर लेते हैं बाल्टी में क्योंकि बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म पानी आता है इसमें और वेट नहीं करना पड़ता, जैसे बिजली वाले जो होते हैं उनका वेट करना पड़ता है, तो तेज़ पानी गर्म होता है ऊपर भाप बन जाती है। तो ये जो मॉप है इससे बहुत अच्छे से जो है क्लीन हो जाता है, इस तरह से ये मोल्ड हो जाता है, इधर भी घूम जाता है, जैसे आप चाहो कोने तक बड़े आराम से ये चला जाता है। तो इससे जो है दो तीन दिन में अच्छे से जो है मैं पहले Cleaning कर देती हूँ, सफाई कर देती हूँ, जिससे क्या होता है पूरा पानी जो है ना अच्छे से ड्राई हो जाता है। क्योंकि जब छत में पानी रहेगा या दीवारों पे पानी रहेगा, ये टपक रहा है पानी आपको दिख रहा होगा तो आप देख सकते हो कि कितना सारा इकट्ठा हो जाता है। तो जब सब लोग नहा लेते हैं उसके बाद फिर मैं कर देती हूँ। तो आज जो है थोड़ा हस्बैंड बाहर गए हुए थे तो फिर पता ही है कि खाने का थोड़ा हो ही जाता है जब हम अकेले रह जाते हैं और तो मैं और बेटा था दोनों और बच्चों को तो वैसे ही रोटी नहीं चाहिए होती है कुछ तो इसको थोड़ा सा ना पोहा वगैरह ज़्यादा पसंद है। तो बस फिर पोहा बनाने का किया कि सुबह नाश्ता कर लिया था लेकिन फिर बोला कि मम्मी हल्का ही कुछ तो पोहा बना लो। तो बस मैंने फिर जो है तैयारी करने लगी तो काम तो उतने ही हो जाते हैं और किचन भी मैंने अभी दो दिन पहले भी किचन पूरा जो है मैंने थोड़ा चेंज किया था, सामान इधर उधर किया था, वो भी आप लोगों को जो है दिखाया था। और अब जो है तो इधर करते करते जो है कि हम दूसरे काम भी कर लेते हैं, डब्बे वगैरह खाली हो जाते हैं, उनको भी करते जाना है। तो हम रसोई में कभी भी हम जो लेडीज़ होती है ना, उनका हाथ बंद नहीं रहता है। आ, मैं नहीं, हर किसी की यही आदत होती है कि हम उस टाइम पे इधर हमारी कढ़ाई रखी होती है, इधर हम खाना बना रहे होते हैं और इधर हमारा जो है किचन में हाथ चलता रहता है, क्या चीज़ खाली करनी है, क्या निकालना है, क्या रखना है। तो ये सभी के साथ में होता है, लेकिन फिर भी हम ना हमारे काम जो है ना बकाया रहते ही है, कोई ना कोई काम हमारे पास ऐसा रहता ही है जो कि हमें पेंडिंग में करना पड़ता है। तो बस इसी तरह मैंने पैकेट वगैरह खाली किए और जो है हरी मिर्च है, अदरक वगैरह, क्योंकि सब्जियाँ जो इस टाइम पे एक तो हरी सब्जियाँ भी आ रही हैं तो उनको धोने में, साफ़ करने में थोड़ा टाइम ज़्यादा जाता है ना, और खानी भी होती हैं क्योंकि भाई मौसम है, सीज़न की चीज़ें सीज़न पे ही ज़रूरी होती हैं। तो मैंने अदरक और जो हरी मिर्च वगैरह है धो के पहले सूखने रख दी और इधर मैंने जो है पोहा का पैकेट वगैरह खाली कर लिया। और आज कपड़े जो है थोड़ा सा नहीं धोऊँगी मैं, अभी उधर फैला पड़ा। तो एक ना फ़िश एक्वेरियम जो लगाया हुआ है मैंने, उसका साइज़ थोड़ा बड़ा है। तो क्या हुआ कि ना इस पता नहीं क्या हुआ, ये दो तीन महीने दो महीने में मतलब फ़िल्टर दो तीन बार ख़राब हो गए हैं और आता भी थोड़ा सा देखो महँगा ये चीज़ और फिर जब थोड़ा लंबे टाइम तक चीज़ चल जाती है ना तो हमें दुख भी नहीं होता है कि मतलब पैसा हमारा जो हमने लगाया तो चीज़ चल गई, लेकिन जब जल्दी जल्दी ख़राब हो जाती है तो फिर समझ में नहीं आता कि क्या करें। तो आज वो भी बस उसको निकाल के एक्वेरियम को जो है साफ़ किया, चेक किया, सब कुछ किया, लेकिन वो नहीं चला। और जब चल नहीं चलता है तो फिर वही अब उसमें फ़िश है तो उनको ऑक्सीजन भी चाहिए होती है, फ़िल्टर भी चाहिए होता है क्योंकि गंदगी जो हो जाती है। तो फिर हम लोगों ने सोचा कि इस बार हम जो है ना ऑनलाइन मंगा के देखते हैं कि शायद क्या है, क्योंकि यहाँ पे मार्केट में जब मैंने लिया तो यहाँ पे क्या करते हैं ये लोग कहते हैं कि बस आपको कोई गारंटी नहीं है, आप शॉप से जैसे ही नीचे जाएँगे आपकी गारंटी ख़त्म है, आप यहाँ चेक और चेक भी क्या वहाँ पे कितनी देर आप दो चार मिनट चला के देख सकते हो। तो इस तरह से ना, लेकिन वही चीज़ मैंने जब ऑनलाइन चेक की तो ऑनलाइन तीस दिन की रिप्लेसमेंट और रिटर्न पॉलिसी दी थी। तो मुझे ये चीज़ बहुत अच्छी लगी कि और रेट में भी काफ़ी फ़र्क है दोनों में। तो कभी-कभी क्या होता है कि हम मार्केट से कह देते हैं कि लोकल मार्केट से चीज़ ले लो, सही पड़ती है, पर ऐसा कुछ नहीं है। कुछ चीज़ें होती हैं जो हमें मार्केट में सही मिल जाती है और कुछ चीज़ें होती हैं जो हमें ऑनलाइन मिल जाती हैं। तो इस चीज़ को लेके मुझे थोड़ा ऑनलाइन मतलब इसलिए जाना पड़ रहा है क्योंकि रेट में बहुत फ़र्क है और सबसे बड़ी बात ये है कि इसमें रिटर्न पॉलिसी भी है तो फिर वो ज़्यादा ज़रूरी है जबकि शॉप पे नहीं थी। तो मैंने फिर जो ऑर्डर कर दिया है तो इधर जो टेबल का एरिया था ना पूरा फैल गया सारा। अब देखो आएगा तीन चार दिन तो लग ही जाते हैं आने में आ, तब तक क्या होगा। और इधर जो है साथ साथ मैं काम करते जा रही हूँ तो मैंने प्याज और आलू वगैरह जो थे वो डाल दिए और पोहा जो है इधर बन गया है और चाय भी रख दी है बनने। तो इस टाइम चाय तो वैसे भी हो जाती है। तो ये जो मसाला बॉक्स है इसमें मैंने ये जो पेपर लिया किचन टॉवल का और इस तरह से करके रख दिया क्योंकि ये प्लेट बहुत जल्दी गंदी हो जाती है। जैसे चम्पन चम्मच रख देते हैं ना मसाले का तो मसाला उसमें झड़ता रहता तो ये मैं देख रही थी कि ये बहुत जल्दी गंदा हो जाता ऊपर का। तो फिर मुझे लगा मैंने कहा इसमें ये रख देती हूँ तो पेपर निकाल के कभी भी आप चेंज कर सकते हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जब हम यूज़ करते हैं ना तो हमें चीज़ें वो अपने आप ही समझ में आने लग जाती हैं। तो बस इधर चाय बनने रख दिया और बस इधर पोहा बन गया है। तो ये जो आप किचन में देख रहे होंगे ग्रीन वाला जो स्टैंड जो मैंने अभी लगाया है आप, ये शायद पहले जब मैं किचन में काम करती थी तो आपने देखा होगा कि नहीं था। इसको मैंने अभी लगाया है दो तीन, दो दिन पहले। इससे पहले जो ब्लॉग बनाया था, वीडियो बनाया था, उसमें मैंने लगाया था। तो ये मेरे बहुत काम आ गया जब मैंने इसको यूज़ किया मतलब दो तीन दिन से यूज़ कर रही हूँ तो मुझे समझ में आया कि ये मतलब <laughs> ना मैंने बहुत अच्छा एक तो सारी चीज़ें मुझे सामने दिख जाती हैं और चीज़ निकालने में भी नहीं होती है। दूसरी बात क्या होता है, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें तो पता होती हैं लेकिन बच्चों को नहीं पता होती है, हस्बैंड को नहीं पता होता है। जैसे नाश्ता वगैरह हमने रख दिया तो वो सामने चीज़ें रखी हैं तो उन लोगों को भी दिख जाती हैं और हमें भी दिख जाती हैं। और नीचे जो ड्रॉयर है उनमें काफ़ी जो है स्पेस खाली हो गया है, जबकि मैंने अभी नीचे के ड्रॉयर अभी नहीं छेड़े क्योंकि दिन इतने छोटे होते हैं ना कि अगर हम किचन का इस तरह से काम फैला लें तो फिर किसी दिन टाइम निकाल के जो मैं नीचे के ड्रॉयर भी कंप्लीट जो है कर दूँगी, उनको भी, उनमें भी अच्छे से सामान दोबारा से जो है सेट कर देंगे। वैसे तो हम कुछ दिन बाद ही किचन को करते रहते हैं, लेकिन जब काम करते हैं ना तो काम करते करते देखो जब कोई भी चीज़ हम यूज़ करेंगे तो फैलेगी भी, है ना। यही चाहे घर हो चाहे बाहर, कुछ भी चीज़ें जो अगर हम एक जगह रख दी, हमें हाँ टच नहीं करेंगे तो वो कभी ख़राब नहीं होगी। लेकिन हम जब किसी भी एरिया को जब हम यूज़ करेंगे तो वो वहाँ गंदा भी होगा और हमें समेटना भी पड़ेगा। तो बस पोहा जो है बन गया है, हरा धनिया मैंने डाल दिया है, बस पोहा ज़्यादा बन गया है थोड़ा सा, तो कोई बात नहीं क्योंकि पोहा ठंडा होने के बाद ना थोड़ा टाइट हो जाता है तो वो दोबारा खाने में नहीं आता। तो या तो आप चपाती बॉक्स में जो है फॉइल पेपर लगा के रख दो तो सही रहता है या फिर मैं एक एयर टाइट जैसे जो बाउल वगैरह हो ना, उसमें रख दूँगी तो फिर थोड़ा एक्स्ट्रा है मुझे लग रहा है लेकिन मैंने ध्यान नहीं दिया और काम करते-करते मैंने चलनी बड़ी नहीं थी, छोटी थी इसलिए मुझे आइडिया जो नहीं लगा पैकेट का। तो देखते हैं बाद में काम आ जाएगा और नहीं आ जाएगा तो देखेंगे। <laughs> तो इस तरह से जो है ना ऐस बस उसको सुमित को मैं देने जा रही हूँ पोहा और इसमें डाल दिए क्योंकि ना आलू भुजिया ज़रूर डाल के खाते हैं, चाहे मुझे भी अच्छी लगती है। तो बस चाय भी इधर हो गई है तो इस तरह से जो है आज का दिन अभी शाम का खाना बनाऊँगी, हालाँकि ये दोपहर में ही मतलब जैसे बनाया अभी शाम का खाना बनाऊँगी क्योंकि जब आएँगे वो तो शाम को खाना प्रॉपर जो है बनाना है मुझे। तो दिन तो बस काम करते हुए या वैसे भी कभी-कभी मन नहीं करता ऐसे काम करने का तो फिर थोड़ा ब्रेक भी ले लेती हूँ। लेकिन हाँ, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जैसे मैंने कुछ अभी अ, कपड़े भी दिखाए थे थोड़े से भी ज़्यादा नहीं मतलब तो मैं कटिंग करनी तो उन उनके लिए भी टाइम निकालती हूँ, उन कपड़ों को जो पुराने कपड़े हैं तो उनको छोटा-छोटा जो है कटिंग करके रखती हूँ। तो क्योंकि वो एक दिन का दो दिन का काम नहीं है, उसमें बहुत टाइम लग जाता है। बस ये है कि जब हमें टाइम मिलता है हम उस टाइम पे उस काम को कर लेते हैं। तो धीरे-धीरे जब होता रहता है तो वो यूज़ में आ जाते हैं क्योंकि कुछ कपड़े ऐसे होते हैं जो कि हम यूज़ कर लेते हैं, कुछ होते हैं कि जो किसी को दे भी नहीं सकते। तो बस इस तरह से जो है मैंने वो काम भी साइड में घंटे घंटे जब भी फ्री बैठती हूँ, रात को बैठूँ या करके तो फिर मैं वो काम कर लेती हूँ। अच्छा ये जो है तो ये मुझे इतना मतलब ये मैं इसलिए दिखा रही हूँ, मैंने पहले जैसे बनाया था तो मैंने कहा ये है कुछ नहीं है, ये जो सॉस की बॉटल के जो कैप होते हैं, ढक्कन होते हैं या जो हमारी प्लास्टिक की बॉटल होती हैं, उनके तो ये नहीं है, ये थोड़े डीप है, जैसे विनेगर की बॉटल का है और सॉस की बॉटल के, तो ये तीन अलग-अलग मतलब हैं। आ, ये जो एक कार्डबोर्ड था, हम लोग क्या करते हैं कि कुछ भी चीज़ हमारे पास होती है ना, हम उसको फेंक ही नहीं सकते। ये सभी लोगों की, सभी लेडीज़ों की आदत होती है कि कबाड़ में से भी कड़ा कबाड़ा निकाल ही लेते हैं, मतलब ये कह लो उसमें से भी कुछ ना कुछ दिमाग में चलता रहता है। एक अगर हम बॉटल भी हमारे फेंकते हैं ना कोई भी हम तो भी हमें दिमाग में आता है कि इसका कहीं यूज़ हो सकता है क्या? और वाकई सही बात है, जब हमें ये चीज़ दिमाग में रहती है ना तो वो कहीं ना कहीं यूज़ में आ जाता है। तो बस किचन की मैं जो है Cleaning कर रही थी, उसको काउंटर टॉप को तैयार लगा रही थी सामान। तो मेरी जो मिक्सी है तो उसको क्या करना होता है कि जैसे मैं स्टैंड में रख देती थी तो उसको निकालना पड़ता था और मैं शीशे के ऊपर रखती थी तो वो टच होता था बार-बार तो भी लगता था। और जो मिक्सी है वो यूज़ दिन में होती है, सबके यहाँ होती है, दो चार बार तो यूज़ हो जाती है, जैसे हम कुछ पीसते हैं कभी कुछ नाश्ते के लिए, खाने के लिए। तो ये बहुत ज़रूरी होती है कि ऐसी जगह हम रखें जिसको हम ईज़िली वहाँ से उठा लें या फिर हम वहीं पे उसको स्विच लगा के उसको यूज़ कर लें। तो बस ये जो था तो इसके ऊपर मैंने वॉलपेपर रखा हुआ था।
वॉलपेपर के भी टुकड़े बचते हैं ना तो वो भी संभाल के रख देते हैं कि पता नहीं हमारे कब काम आ जाए। तो इसको ये पीस जो ख़राब हो गया था तो लकड़ी का था ये, इसी के ऊपर वॉलपेपर चिपका दिया था और इस तरह से यूज़ कर रही थी काफ़ी दिन से। फिर जब Cleaning की तो फिर मुझे लगा ये वेस्ट हो गया तो इसको मैंने हटा दिया, लेकिन फिर उठा लिया दोबारा से और ये ढक्कन इस तरह से लगा दिया और ये यहाँ पे लगा दिया। तो आप देख रहे होंगे ऐसे लग ही नहीं रहा है कि मतलब ये जोड़-तोड़ करके, क्योंकि अगर मैं जो ढक्कन दिए लगाए ना उन पे अगर मैं कलर कर देती तो बिल्कुल भी नहीं पता लगता। तो दोस्तों आप लोग बताइएगा कि आपको ये जुगाड़ वगैरह कैसी लगी और मेरा जो है ब्लॉग कैसा लगा। अगर आप लोगों को थोड़ा भी पसंद आता है तो सब्सक्राइब कर दिया करो, सब्सक्राइब करने में पैसे नहीं लगते हैं। बस ये है कि थोड़ा-सा भाई कोई भी काम है जब आप करते हो, मेहनत करते हो तो उसे कोई अप्रिशिएट करता है तो अच्छा लगता है, जायज़-सी बात है। तो हाँ, ये है कि जब हम अ, किसी भी फील्ड में काम करते हैं तो ये भी एक काम ही है, सभी को पता है आजकल कोई ऐसी बात नहीं है। सो दोस्तों बने रहिएगा आप लोग और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।